झारखंड में भाजपा विधानसभा चुनाव को लेकर सबसे ज्यादा एक्टिव मोड पर है। भाजपा ने झारखंड में विधानसभा चुनाव को लेकर शिवराज सिंह चौहान को चुनाव प्रभारी और हिमंता बिस्वा सरमा को सह प्रभारी बनाया है। अब तक हिमंता और शिवराज झारखंड में कई बार दौरा कर भी चुके हैं और हेमंत सरकार पर कई मुद्दों को लेकर हमलावर भी रहे। हिमंता बार बार झारखंड में बांग्लादेशी घुसपैठ का मामला उठाते रहे हैं। अब झारखंड में congress नेताओं की तरफ से हिमंता बिस्वा सरमा के झारखंड दौरे को लेकर प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है। किसी का कहना है कि भाजपा धर्म की राजनीति कर रही है तो कोई कह रहा है कि हिमंता बिस्वा सरमा का मानसिक संतुलन बिगड़ गया है। कुछ दिन पहले ही हिमंता बिस्वा सरमा संथाल और कोल्हान दौरे पर झारखंड आए। दुमका में उन्होंने कहा कि पाकुड़ सहित संथाल परगना की स्थिति बहुत ही खराब है। बांग्लादेशी घुसपैठियों को अभी नहीं रोका गया तो झारखंड की स्थिति भी असम जैसी ही हो जाएगी। उन्होंने असम का उदाहरण देते हुए कहा कि असम में 40 से 42 प्रतिशत हिंदू मुस्लिम का डेमोग्राफिक चेंज हुआ है। आदिवासी मुख्यमंत्री के राज में पाकुड़ में जो हो रहा है उससे पता चलता है कि आदिवासियों को ही न्याय नहीं मिल रहा है। congress के राष्ट्रीय प्रवक्ता dr ajay kumar ने असम के मुख्यमंत्री और झारखंड विधानसभा चुनाव के लिए bjp के सह प्रभारी हिमंता बिस्वा सरमा द्वारा झारखंड सरकार के खिलाफ दिए गए बयान पर कहा कि असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा सरमा द्वारा झारखंड सरकार के खिलाफ जिस तरह का बयान दिया जा रहा है, इससे पता चलता है कि वो मानसिक संतुलन खो बैठे हैं, उन्हें बेहतर इलाज कराने की जरूरत है। जरूरत पड़ने पर वो मदद करने के लिए भी तैयार हैं। वहीं jharkhand congress के प्रदेश अध्यक्ष rajesh thakur भी भाजपा पर हमला करते हुए कह रहे हैं कि विपक्षी खासकर भाजपाई चुनाव के पहले झारखंड में वातावरण में आग फैलाने के लिए बेचैन है। भाजपा की केंद्रीय टीम ने खासकर उन मुख्यमंत्रियों को झारखंड भेजा है जो समाज में आग लगाने में माहिर हैं। आपसी एकता और मजबूती से ही भाजपा द्वारा सूबे में फैलाए जा रहे नकारात्मक अभियान का मुकाबला किया जा सकता है। अभी भी हिंदू मुस्लिम के अलावा आदिवासी मुस्लिम और ईसाई मुस्लिम के बीच तनाव पैदा कर विधानसभा चुनाव में जीत की संभावना तलाश रही है। इसके लिए भाजपा ने अपने केंद्रीय मंत्रियों, मुख्यमंत्रियों को विशेष रूप से तैनात कर दिया है, जो लगातार झारखंड में आकर वैमनस्यता की राजनीति को धार देने में लगे हुए हैं। मुख्यमंत्री hemant soren ने भी बार-बार झारखंड दौरे पर आ रहे असम के सीएम हेमंता बिस्वा सरमा पर तंज कसते हुए कहा कि हमें असम में रह रहे अपने झारखंडी भाई बहनों की चिंता है, इसलिए हमने सहायता राशि भी उपलब्ध कराई। पता नहीं उन्हें क्यों अपने राज्य असम के लोगों की चिंता नहीं है। cm hemant soren ने कहा कि बार-बार राज्य में भाजपा क्यों उनका विचरण करा रही है, इसका जवाब भाजपा ही दे सकती है। फिलहाल के लिए इतना ही। मेरा नाम है अवंतिका और आप देख रहे थे the fourth pillar.